आप सभी का स्वागत है Great Learning के इस करेक्ट वर्ड यूसेज सीरीज में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको Great Learning Academy के बारे में बताना चाहूंगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज हम Beside और Besides के बीच में डिफरेंस देखेंगे। पहले हम मीनिंग देखते हैं। Beside का मतलब होता है इसके बगल में या फिर इसके नजदीक में। Besides का मतलब होता है इसके अलावा, इन एडिशन टू। हमारे इसके एग्जाम्पल्स है। पहला सेंटेंस है give me the book beside the lamp, मतलब लैम्प के बगल में जो बुक है वो मुझे दो। यहां पे आप Besides यूज नहीं कर सकते। इसी तरह हमारा दूसरा सेंटेंस है I have many other interest besides cooking, मतलब कुकिंग के अलावा मेरे और भी इंटरेस्ट है। यहां पे आप Beside यूज नहीं कर सकते। तो दोस्तों ये था हमारा daily dose of English learning. तो साइन ऑफ करने से पहले हमारे वीडियो को लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you very much and have a great learning ahead.